हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि बहुत अच्छे हैं, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं। इलेवन इलेवन का पोर्टल है, बिल्कुल मैनिफेस्टेशन का पोर्टल है ये, पूरा महीना ही है। तो आप जो भी मैनिफेस्ट करोगे पूरा होगा। बिल्कुल अपनी सोच को सकारात्मक रखो और जो भी आप मैनिफेस्ट करोगे, ईश्वर से जो भी प्रार्थना करोगे, जो भी अफर्मेशंस दोगे, ठीक है, तो पूरा होगा। तो देखते हैं एनर्जीज क्या हैं अभी करंट आपके पर्सन की। कलेक्टिव जनरल है तो सबकी एक जैसी नहीं हो सकती एनर्जी। आपके डीएम की, आपके पर्सन की, जिससे भी आप डील कर रहे हैं, उसकी क्या एनर्जी है, सबके लिए रीडिंग है। Mystery, hmm, okay, longing, hmm, dependency, okay, calming. Eleven eleven आ चुका है गाइस, ये रीडिंग क्लेम कर लेना, ये एनर्जीज क्लेम करना है आपको। Yes, twin flames, soulmate, humiliation, okay, contemplation, ये कार्ड आ रहा है, इसको लेते हैं। Sacrifice, psychic help, okay, trying forgetting, okay, <laughs> nice, lonely, ठीक है। रैंडम अगर निकालूं तो पॉजिटिविटी, देखो ये पॉजिटिविटी में तो आपके पर्सन आने ही आना ही आना, लेकिन ये कार्ड ना आपके लिए रैंडम निकाला मैंने। आपको सिर्फ पॉजिटिव रहना है अपने पर्सन को लेकर, इस जर्नी को लेकर, अपने लिए एक पॉजिटिविटी में रहना है। आ, आपकी जो पर्सन ये बहुत ही ज़्यादा सैडनेस की एनर्जी में है, तो अगर मैं बताऊं तो कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है ये अगर आप पॉजिटिविटी में नहीं रहेंगे। और अगर आपको बहुत ज़्यादा आपके दिमाग में बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं कॉन्फ्लिक्ट हैं, यानी कि द्वंद्व चल रहे हैं कि किसी भी चीज़ को लेके नहीं समझ में आ रहा है आपको, आपको ड्रीम्स भी बहुत ही वियर्ड से आ रहे होंगे, बहुत वियर्ड ड्रीम्स आ रहे हैं आजकल, मुझे भी आ रहे हैं। मैनिफेस्ट, बिल्कुल मैनिफेस्ट आपको करना है, बहुत ही आ, शांत मन से आपको या तो आप ना ऐसा किया कीजिए, थोड़ा सा सोने से पहले आंख बंद करके दस मिनट शांत होके बिल्कुल जैसे शवासन में लेटते हैं ना ऐसे लेट जाओ। जो भी ओवर थिंकिंग जो भी है ना स्टॉप कर देनी है उसको। उसके बाद आपको कोई भी अफर्मेशन, कोई भी सबकॉन्शियस माइंड हीलिंग मेडिटेशन है या कुछ भी आप अफर्मेशंस देते हैं तो शांत मन से देना है। अदरवाइज़ क्या है ना कि आपका मैनिफेस्ट नहीं होगा, नहीं होंगी चीज़ें। पॉजिटिविटी में रहना है। आपके पर्सन यहाँ पर कहीं ना कहीं मुझे अभी बिल्कुल अकेले दिख रहे हैं गाइस। ये तो आपके लिए टिप थी कि कैसे क्या करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बहुत ज़्यादा मन ख़राब है, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग हो रही है तो आपको शांत रहना है। आपके पर्सन भी यहाँ पर कहीं ना कहीं आपके पर्सन के लिए भी एक डिवाइन की तरफ से, एंजल्स की तरफ से हेल्प तो मिल रही है उनको, उनकी हीलिंग चल रही है। काफ़ी सेक्रीफाइसेस यानी कि काफ़ी चीज़ें ऐसी हो रही हैं उनके साथ कि वो कोडिपेंडेंसी में है आपके पर्सन इस टाइम पे। पता है आपके पर्सन की क्या एनर्जी आ रही है कि आ, ऐसा अगर मैं आपके साथ आता हूँ या आपको कमिट करता हूँ, कमिटमेंट देता हूँ तो आ, हो सकता है मेरे साथ जो बुरे बुरा हुआ है पास्ट में तो आ, आगे कौन सा अच्छा हो जाएगा। मैं प्यार तो बहुत करता हूँ, करती हूँ, लेकिन अगर वहाँ पे भी ऐसा हो गया तो फिर तो मैं ना इधर का रहूँगा ना इधर का रहूँगा। ऐसा यहाँ पर एनर्जी है क्योंकि उन्होंने बहुत ज़्यादा अपनी परिस्थितियों के विपरीत जाकर फैसले लिए तो वो उनको रिजेक्शन ही झेलना पड़ा और कई बार ऐसा हुआ आपके पर्सन के साथ। तो इस वजह से कहीं ना कहीं आपके साथ आने के लिए बहुत डर रहे हैं। बहुत ज़्यादा क्रेविंग की एनर्जी, वांटिंग की एनर्जी है उनकी। मिस्ट्री, अभी वो एक तरह से मिस्ट्री बनी उनके सामने, चीज़ें मिस्ट्री जैसे होती है ना कि वो, वो दरवाज़ा खुलेगा, उनके जो भी क्लैरिटी मिलनी है वो मिलेगी, लेकिन अभी तो वो चीज़ें फोल्डेड फोल्ड हैं, अनफोल्ड होंगी उनके सामने वो चीज़ें, क्योंकि कहीं ना कहीं लोगों ने उनको परेशान किया है बहुत ज़्यादा। हो सकता है उनका चाइल्डहुड बहुत ज़्यादा वुंडेड है, ठीक है, लेकिन वो कोशिश कर रहे हैं कि इन सब चीज़ों से बाहर निकलने की, ठीक है, और शांत मन से सोच रहे हैं, उनको हेल्प भी मिल रही है। हो सकता है आपके डीएम ना बहुत सारे बहुत सारे पर्सन जो आपके हैं यहाँ पर टैरो रीडिंग भी देखते हैं और साइकिक हेल्प भी ले रहे हैं लोगों से कि क्या हो रहा है मेरी लाइफ में, ऐसा क्यों हो रहा है, एस्ट्रोलॉजर के पास जा रहे हैं या कुछ भी ऐसा हो रहा है। यहाँ पर ये ये एनर्जी है गाइज, ठीक है। कुछ चीज़ों को वो भगवान से, ईश्वर से क्षमा मांग रहे हैं या कुछ ऐसे फॉरगिवनेस की एनर्जी में है, फॉरगिव कर रहे हैं चीज़ों को, अपने आप को फॉरगिव कर रहे हैं, आपको फॉरगिव कर रहे हैं, अपने आप से क्षमा मांग रहे हैं, मैंने ऐसा क्यों किया, मैंने अपने आप को ही तकलीफ़ पहुँचाई, इन सब चीज़ों को करके और थर्ड पार्टी ने मुझे इतनी तकलीफ़ दी, उनको भी फॉरगिव करके क्या कहते हैं, उनसे एक तरह से एनर्जेटिकली जाने अनजाने वो अपनी कॉर्ड कट कर रहे हैं। इस तरह की मैनिफेस्टेशन उनकी हो रही है। अफर्मेशंस उनकी जो है कहीं ना कहीं जैसे भी वो सोच रहे हैं, और इधर से क्या हो रहा है कि वो मैनिफेस्टेशन उनके ही फेवर में हो रही है। जो भी वो मैनिफेस्ट करे, जो भी वो सोच रहे हैं, वो एक तरह से उनके फेवर में हो रही है, ठीक है। बड़े शांत यहाँ पर दिख रहे हैं, काफ़ी आगे जो टाइम आ रहा है वो काफ़ी यहाँ पर शांत, यहाँ पे कुछ हेल्प भी लेने वाले हैं। अगर किसी ने हेल्प नहीं ली है, मदद नहीं मांगी है, तो किसी ना किसी तरीके से उनको वो मदद मिलने वाली है और उनको इस एनर्जी से कहीं ना कहीं यूनिवर्स बाहर निकालने वाले हैं। जो भी ये सैडनेस की एनर्जी है ना, उनकी इस, इस एनर्जी से वो बाहर निकलेंगे, ठीक है। और इसकी वजह से आपकी जो डीएम है बहुत ही एडिक्टेड हो गए हैं किसी भी चीज़ के, अल्कोहल अल्कोहलिक हो रहे हैं, या फिर बहुत ज़्यादा सिगरेट पी रहे हैं, या बहुत ज़्यादा खाना खा रहे हैं, या बहुत ज़्यादा घूम रहे हैं, या बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, मतलब कि या बहुत ज़्यादा वर्कोहॉलिक हो रहे हैं, मतलब काम में ही अपना दिमाग लगा रहे हैं कि उससे हट जाऊं, ये जो एनर्जीज़ हैं, तो यहाँ पर ये एडिक्शन भी उनको हुआ पड़ा है। तो कोई बात नहीं, ये एनर्जी ही ऐसी है, उनके सारे टॉक्सिन्स बाहर निकल रहे हैं। जब वो टॉक्सिन्स बाहर सरफेस होते हैं तो ये इस तरह की एनर्जीज होती हैं और काफ़ी वियर्ड सी फीलिंग आती है आदमी को कि क्या करें, कैसा हो रहा है ये मेरे साथ। तो ये एनर्जी है गाइस आप लोगों के पर्सन की। और देख लेते हैं, आपको कहीं ना कहीं माफ़ नहीं कर पा रहे थे, लेकिन आ, हो सकता है आपसे उनकी नेगेटिव कॉर्ड्स कट हुई हैं, क्योंकि अब ये टाइम आ चुका है, क्योंकि उनका रिबर्थ प्रोसेस, जो भी पेनफुल सिचुएशंस है उनसे बाहर निकालना है, उनको वो निकल रहे हैं। तो यहाँ पर आपको आपसे माफ़ी भी मांग रहे हैं और आपको माफ़ भी कर रहे हैं। चलिए इनसे देख लेते हैं। स्टैंड योर ग्राउंड, बिल्कुल अपने लिए स्टैंड लेते हुए दिख रहे हैं यहाँ पर, और इस जर्नी के रिगार्डिंग, आपके रिगार्डिंग यहाँ पर स्टैंड ले रहे हैं। सैक्रल चक्रा बिल्कुल ही बहुत ही ज़्यादा इमोशनली, इनका सैक्रल चक्रा हील हो रहा है। जो भी ब्लॉकेजेस थे, इमोशनली ब्लॉकेजेस थे, इमोशनल ब्लॉकेजेस थे, वो सब हील हो रहे हैं। क्राउन चक्रा बिल्कुल, उनका क्राउन चक्रा भी हील हो रहा है, ठीक है। Yes, intuition, crown chakra, sacral chakra उनका हील हो रहा है। इंट्यूशन यानी कि आ, आ, जो भी चीज़ें उनके सामने रिवील हो रही हैं वो बहुत ही पॉजिटिव वे से, बहुत ही उनके हाईएस्ट गुड के लिए है और वो उनको समझ में आ रहा है। बहुत जल्दी जल्दी ये हीलिंग चल रही है, बहुत ही स्पीड अप हो गई है उनकी जर्नी। इंट्यूशन पर काम कर रहे हैं, अपनी इनर वॉइस को सुन रहे हैं, क्योंकि क्राउन चक्रा उनका हील हो रहा है, सैक्रल चक्रा उनका हील हो रहा है। जो भी सेक्सुअली सेक्सुअल एनर्जी से वो ऑपरेट करते थे, कहीं ना कहीं वो बैलेंस हो रही है। इमोशनली वो जो इम्बैलेंस थे वो बैलेंस हो रहा है और जो भी लो एनर्जी में रहते थे कहीं ना कहीं वो एनर्जी भी उनकी बैलेंस हो रही है, ठीक है ना। डबल सेवन नंबर आ गया, बिल्कुल सही रास्ते पे चल रहे हैं, ऐसा नहीं है। वो जो भी कर रहे हैं, जो भी जिस तरह के तरीके से हीलिंग को अपने अंदर ले रहे हैं और उस हीलिंग को एक्सेप्ट कर रहे हैं और उस तरह से हील कर रहे हैं अपने आप को, तो वो बहुत सही तरीके से हील कर रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप वो हील हो रहे हैं। यहाँ पर रिकन्सिलेशन की एनर्जी गाइस, यहाँ पे रिकन्सिलेशन की एनर्जी है, विश मांग रहे हैं अपने लिए और हो सकता है कि आपसे, आपको कॉल मैसेज करें, हो सकता है आपसे मिलने आए, ये भी एनर्जी है। लेकिन उनकी हीलिंग बहुत अच्छे से चल रही है, इस एनर्जी से उनको बाहर निकाला जा रहा है गाइस, मेन चीज़ ये है। यस यूनिवर्स, बिल्कुल यूनिवर्स, ये स्ट्रैटेजी ही है पूरी टोटली यूनिवर्स की, कि यूनिवर्स साथ में है, इन पूरा ब्रह्मांड लगा हुआ है कि उनको इस एनर्जी से बाहर निकालें। ब्रह्मांड की जो दिव्य शक्तियाँ हैं, डिवाइन पावर्स हैं, है ना, वो सब लगे हुए हैं उनको अवेयरनेस में लाने के लिए। ये अवेयरनेस में लाने के लिए ही सब कुछ हो रहा है आपके पर्सन के साथ, तो बहुत ही अच्छी एनर्जी है, है ना। और एक कार्ड और लेते हैं। यस, विक्ट्री और सक्सेस की तरफ बढ़ाने के लिए तो आपके पर्सन को इस तरह से परेशानी मिल रही है और ये कमिटमेंट आपको देने के लिए, आपके टूवर्ड्स लाने के लिए ही उनके साथ ये सब हु, हुआ पड़ा है। तो ये एक तरह से कमिटमेंट की एनर्जी है, एक सच्चाई उनके सामने आएगी गाइस। इलेवन इलेवन फोर फोर फोर, यस, ये बहुत ही गुड न्यूज़ है। अभी बहुत ही ज़्यादा सैडनेस की एनर्जी में है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। इनसे भी देखेंगे। ओके, ये विक्ट्री आ रही है गाइस आप लोगों की लाइफ में। ये अभी कुछ स्ट्रेस, कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी, कुछ इससे बाहर निकलेंगे अब वो, और वो बाहर निकलेंगे इससे। यस, क्योंकि आप उनके जो डिवाइन फेमिनाइन है, जो भी आप उनके पर्सन है, वो आपके बारे में ज़्यादा सोचते हैं, आपके बारे में आपको अप्रिशिएट कर रहे हैं। अभी क्या है कि जो थर्ड पार्टी एक और है यहाँ पर, ये थर्ड पार्टी मेरे को है, यहाँ पर एनर्जी आई है। आ, अभी आपको नहीं बता रहे हैं आपके लिए क्या फीलिंग्स हैं उनके लिए, उनके दिल में, लेकिन आपको बताएंगे, क्योंकि थर्ड पार्टी की निगाह भी कहीं ना कहीं आज अगर उनको पता है थर्ड पार्टी को कि आपसे उनका कनेक्शन है, तो कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी की निगाह आप पर है, तो इसीलिए कहीं ना कहीं छुपा रहे हैं आपसे, अभी सामने नहीं लेके आ रहे हैं चीज़ों को, लेकिन बहुत जल्द ये चीज़ें सामने आएंगी और वो आपकी तरफ रुख करेंगे, ठीक है ना। अभी बहुत गहराई से सोच रहे हैं, डीप कंटेम्पलेशन, क्योंकि सोल सर्चिंग हो रही है उनकी, सोल से कनेक्ट हो रहे हैं। बहुत ही मिसिंग एनर्जी है यहाँ पर, मिसिंग एनर्जी भी है और थर्ड पार्टी से भी बहुत ज़्यादा वो परेशान हो चुके हैं। ये सब वांट्स की एनर्जी है, यहाँ पर एक नई शुरुआत आ रही है गाइज। अभी थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना है क्योंकि सारी चीज़ें ठीक होने में वक्त लगता है और इसको आप होने दीजिए इस प्रोसेस को। तो ये जो हैंगडमैन की एनर्जी है ये बिल्कुल आ, है उनकी, अभी पॉज ले रखा है, जब डिवाइन टाइमिंग आएगा वो बिल्कुल एक्शन लेते हुए नजर आ रहे हैं क्योंकि जजमेंट आ रहा है गाइज।
नो डाउट <laughs> क्या बोला मैंने? जस्टिस यस डिवाइन टाइमिंग आ रहा है, मेरे मुँह से निकला बॉटम ऑफ़ द डेक है जस्टिस तो जजमेंट एंड जस्टिस दोनों चीज़ें आ रही हैं। डिवाइन टाइमिंग आ रहा है डिवाइन जस्टिस करने वाले हैं। और जो चीज़ कुछ भी ऐसा फैसला भगवान भगवान के सामने रखा जा रहा है और भगवान उस पर ठप्पा लगाने वाले हैं यस तो जैसे जज करते हैं ना कि ये फाइनली डिसीज़न वो लेने वाले हैं डिवाइन कि ये एक पॉजिटिव वे में आपके लिए एक फैसला आ रहा है ईश्वर का। और ये जो आपके पर्सन तीन साल से आप दोनों ने इतने सालों से इस दिन का इंतज़ार किया है तो बिल्कुल ये बहुत जल्द होने वाला है। क्योंकि जजमेंट और जस्टिस एक साथ आ जाता है तो डिवाइन टाइमिंग बिल्कुल नज़दीक है। द गार्डनर बिल्कुल आपके पर्सन पूरी तरह से मेहनत कर रहे हैं कि वो आपके टूवर्ड्स यानी कि इस कनेक्शन को समझ रहे हैं। आपके टूवर्ड्स आने का मतलब यही है कि सब कुछ जैसे उनके जो प्रोसेस चल रहा है, जो भी उनके हीलिंग चल रही है, वो आपके लिए ही चल रही है क्योंकि आपको रीयूनाइट करना है ईश्वर को। तो वो मेहनत कर रहे हैं आपके पर्सन आपकी तरफ़ आने के लिए, आपके, आपसे एक होने के लिए। रिपेंटिंग योर सेल्फ इसका मतलब भी क्या होता है आप समझ चुके हो, मैं बहुत बार बता चुकी हूँ इस कार्ड का मतलब अपने आप को नर्चर कर रहे हैं। डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन से वो अब सुधर रहे हैं, अपने ऊपर काम कर रहे हैं। कुछ लोगों की ये एनर्जी हो सकती है बट ये अबंडेंस की तरफ़ जो कार्ड आया है, अब इस एनर्जी से वो बाहर निकल कर अपने आप को नर्चर कर रहे हैं। और ये अबंडेंस उनकी लाइफ में लिखी हुई है, क्योंकि वो आप हैं, उनकी अबंडेंस ही आप हैं। एज अ अबंडेंस वो अपनी लाइफ में आपको देखते हैं, ठीक है ना? और क्या डीप फीलिंग है? बिल्कुल आपके लिए कुछ ना कुछ गिफ्ट्स यहाँ पर, कुछ ना कुछ ऑफ़र कुछ ना कुछ कॉल मैसेज यहाँ पर बिल्कुल आ सकता है। ल्यूमिनोसिटी की एनर्जी है गाइस ये एम्प्रेस एज अ एम्प्रेस ये एनर्जी होती है और आप उनके लिए बहुत ही बेहद खूबसूरत हैं, बहुत ही स्पेशल हैं, बहुत ही स्पेशल है। मैं क्या बोलूँ, ये एनर्जी इतनी प्यारी होती है। तो यहाँ पर मैं एक और देख लेती हूँ कि क्या आपको सरेंडर करना है अभी फ़िलहाल। फ़िलहाल करंट सिचुएशन में आपको क्या सरेंडर करना है मेरे व्यूवर्स को आके माइकल प्लीज़ बताइए, गाइड कर रहे हैं वो। हम्म। जो भी आपकी ज़िंदगी में हो रहा है, जो भी चीज़ें हो रही हैं सरेंडर टू नॉन एक्शन जो भी चीज़ें हो रही हैं उनको ना क्या आ, क्या करना है आपको होने देना है। हैं ठीक है ना? Let them flow surrender your addiction जो भी एडिक्शंस हैं आपके किसी भी तरीके के एडिक्शन है उनको पूरी तरह से ईश्वर पे सरेंडर कर दो। या आपके पर्स आपको लगता है आपके पर्सन के अंदर ये एडिक्शन है तो बिल्कुल वो भी सरेंडर कर दीजिए ठीक है ना?
बिल्कुल अपने ऊपर फोकस कीजिए, जो भी चीज़ें हो रही हैं, जो भी लोग आपकी लाइफ में आ रहे हैं उनको आने दीजिए, वो जाने के लिए आ रहे हैं, ठीक है। सरेंडर योर ईगो, बिल्कुल बहुत लोगों के अंदर ये ईगो होती है, लेकिन लोग, आप लोग बोलते हैं कि हमारे अंदर कोई ईगो नहीं है, हमारे अंदर कोई ईगो नहीं है, होती है गाइज, ठीक है। ये ईगो को आपको क्या करना है, अपने अंदर से जड़ से निकालना है। सरेंडर टू इनर पीस, आपके अंदर वो जो इनर पीस नहीं है उसको सरेंडर कर दो, वो पीस आएगा, आपको हीलिंग करते रहना है, बाकी ईश्वर पे छोड़ दो, गो विद द फ्लो की एनर्जी में रहो। करंट सिचुएशन ये है। Surrender to the wisdom of your body, body massage <laughs> अपनी फिजिकली आप फिट रहिए और बिल्कुल एक्सरसाइज वगैरह कीजिए, जिससे कि आपकी जो भी एक्स्ट्रा एक्सेस एनर्जी जो आपके अंदर आती है, कॉस्मिक एनर्जी जो आती है, वो रिलीज़ हो जाएगी। सरेंडर टू ट्रस्ट, तो जो भी ट्रस्ट इश्यूज़ हैं आपके अपने पर्सन को लेके, इस जर्नी को लेके, वो भी आपको सरेंडर करना है। ईश्वर से प्रार्थना करना है कि ये मेरे अंदर से ये जो इशू है आप इसको रिलीज़ कीजिए, ठीक है ना। और इससे क्या होगा कि आपके अंदर चूज़ एक, एक जो भी सही रास्ता है उसको चूज़ करने में आपको हेल्प मिलेगी, आप कॉन्फिडेंट हो जाओगे उस चीज़ के लिए। आप जो भी, जो भी, जो भी डिसीजंस लोगे अपने, ठीक है ना, वो बहुत सही लोगे। और इससे क्या होगा कि ट्रस्ट आपको ईश्वर पे होगा और ईश्वर जो करेंगे वो आपके लिए सही करेंगे। ये जो चीज़ होगी ये आपके लिए सही होने वाली है। तो बस आपको ईश्वर पे भरोसा रखना है। सरेंडर टू सक्सेस, अगर आपको किसी भी चीज़ में सक्सेस नहीं मिल रही है, स्पिरिचुअल ग्रोथ नहीं हो रही है, सरेंडर फियर, जो भी डर है आपको पूरी तरह से सरेंडर करने हैं। जो भी चीज़ें हैं ये सब सरेंडर कर दीजिए और फिर बस अपना कर्म कीजिए, ईश्वर पर पूरी तरह से भरोसा रखो, भगवान आपके लिए अच्छा करने वाले हैं। तो अभी के लिए गाइस इतना, अपना ख्याल रखिए, take care, bye, God bless you all, love you all, जय माता दी, राधे राधे, टेक केयर।